Sapno ka Divyalok AstroDreams में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, आज जिस सपने का विश्लेषण जानेंगे वह है सपने में मंदिर में दिया जलाते हुए देखना, किसी बड़े मंदिर में दिया जलाते हुए देखना या फिर अपने घर के मंदिर में दिया जलाते हुए देखना। प्रिय दर्शकों, सपने में यदि कोई व्यक्ति घर के बाहर के किसी फेमस मंदिर में अपने आप को दिया जलाते हुए देखता है तो यह सपना संकेत करता है कि आपके बिजनेस में या फिर आपकी पर्सनल लाइफ में या सोशल लाइफ में कोई बहुत बड़ी समस्या अगर आई हुई है तो बहुत ही जल्दी उसका निदान होने वाला है। एक बड़े पैमाने पे आपकी उस समस्या का समाधान होने वाला है, आपको मान यश की प्राप्ति होने वाली है। अगर आप देखते हैं कि आप भगवान गणेश के मंदिर में दिया जला रहे हैं, कोई बहुत बड़ा फेमस मंदिर है वहाँ गणेश जी का और उसमें दिया जला रहे हैं, तो निश्चय जानिए कि आपकी जो भाग्य में या किसी कार्य में जो बहुत बड़ी रुकावट आ रही है या आज तक आ रही थी, वह जल्दी ही उसका कोई ना कोई आपको सॉल्यूशन मिलने वाला है, वह आपका जल्दी ही निपटने वाला है। और यदि आप सपने में देखते हैं कि आप अपने घर के मंदिर में दिया जला रहे हैं, तब यह सपना संकेत करता है कि आपकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है या फिर कोई ऐसे घर की कोई समस्या है जो अभी तक बात बन नहीं पाई है या सॉल्व नहीं हो पाई है, तो वह बहुत जल्दी होने वाली है, आपका भाग्योदय होने वाला है। भाग्योदय से संबंधित जो सपने होते हैं वह सपने भाग्योदय होने के एक साल पहले से आने शुरू हो जाते हैं या छः महीने पहले शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जो शुभ समय होता है वह अपने आने का संकेत देना शुरू कर देता है। जब भी आप निराश हों, लेकिन अगर आपको सपने में दिखाई दे कि आप मंदिर में दिया जला रहे हैं, तो यह सपना संकेत करता है कि आप अपने भविष्य को लेकर या भाग्य को लेकर के निराश ना हो, आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा होने वाला है। और यह सपना स्त्री पुरुष सभी के लिए एक सा ही फल देने वाला सपना है, चाहे कोई स्त्री इस सपने को देखती है, चाहे कोई पुरुष इस सपने को देखता है। धन्यवाद। जय।